कराने की इसलिए बात कर रहे हैं कि उन्होंने अपने ट्वीट में कहा है कि इस नवरात्र में दस दिनों की छुट्टी स्कूल में दिया जाना चाहिए, इसलिए मैंने कहा है। तो उनका भी अपना निजी कोष है। निजी कोष मतलब कि जो सनातनियों के लिए वो सवाल उठाते रहे हैं, तो भाई उनके लिए कुछ कीजिएगा ना।
जेडीयू प्रवक्ता Arvind Nishad हमारे साथ हैं। दशहरा के छुट्टियों में शिक्षकों की कटौती किया जा रहा है।
कहाँ कटौती किया जा रहा है?
आपके सहयोगी पार्टी के केंद्रीय मंत्री हैं, वो nitish kumar से मांग कर रहे हैं कि नवरात्र में छुट्टी दिया जाए।
देखिए, शिक्षा विभाग की ओर से bihar के सभी स्तर के और सभी प्रकार के विद्यालयों के लिए, चाहे वो प्राथमिक विद्यालय हो, माध्यमिक विद्यालय हो, टेन प्लस टू का विद्यालय हो, इन विद्यालयों के संचालन के लिए परीक्षा का कैलेंडर है, पढ़ाई का कैलेंडर है, यानी एक वार्षिक कैलेंडर एजुकेशन डिपार्टमेंट की ओर से जारी किया गया है और उसके मुताबिक राज्य के सभी प्रकार के स्कूलों में छुट्टियों का निर्धारण किया गया है। माननीय केंद्रीय मंत्री आदरणीय गिरिराज सिंह जी ट्वीट किया है और ट्वीट के माध्यम से उन्होंने मुख्यमंत्री जी से आग्रह किया है कि राज्य में दो अक्टूबर से लेकर के बारह अक्टूबर तक छुट्टी देने का प्रावधान किया जाए, जबकि वो सनातन धर्मियों के लिए, सनातन प्रेमियों के लिए कई बार अपनी आवाज़ उन्होंने उठाया है। तो मैंने उनके इस ट्वीट के जवाब में मैंने ट्वीट किया था उनके साथ कि आप इस नवरात्र के पावन अवसर पर राज्य के patna सहित सभी जिलों में अपने निजी कोष से फलाहार का इंतजाम करें, ताकि लाखों करोड़ों की संख्या में माँ भगवती के जो उपासक हैं वो इनके फलाहार की व्यवस्था से इस नवरात्र में अपना त्यौहार मनाएं, पर्व करें और माता रानी की आराधना करें।
अच्छा, गिरिराज सिंह तो अब, अब अपना वाजिब हक शिक्षकों के हित में मांग रहे हैं, लेकिन आप उन्हें फलाहार कराने की आखिर बात क्यों कह रहे हैं?
भाई, फलाहार कराने की इसलिए बात कर रहे हैं कि उन्होंने अपने ट्वीट में कहा है कि इस नवरात्र में दस दिनों की छुट्टी स्कूल में दिया जाना चाहिए, इसलिए मैंने कहा है कि आप नवरात्र में अपने कोष से और लंबी अवधि से bihar विधान परिषद के सदस्य, राज्य में पशु मंत्री, भारत सरकार में पशु मंत्री, वर्तमान में अभी केंद्र सरकार में वस्त्र मंत्री हैं, तो उनका भी अपना निजी कोष है।
निजी कोष मतलब कि जो सनातनियों के लिए वो सवाल उठाते रहे हैं, तो भाई उनके लिए कुछ कीजिएगा ना, तो वो बताएंगे ना, हम तो सवाल उठा रहे हैं, करना उनको है।
गिरिराज सिंह करेंगे। अच्छा, गिरिराज सिंह के साथ में जो महागठबंधन के भी जो नेता हैं, सीपीआई के विधायक हैं, शिक्षकों के मुद्दे को उठाते हैं, संदीप सौरभ हों, चाहे कांग्रेस के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष हैं मदन मोहन झा, सभी लोग nitish kumar पर हमलावर हैं। गिरिराज सिंह तो मांग कर रहे हैं, लेकिन जो विपक्ष के विधायक हैं, नेता हैं, वो nitish kumar को शिक्षक विरोधी बता रहे हैं।
अब उन लोगों की वक्त, उन लोगों के ट्वीट्स और वक्तव्य को मैंने देखा नहीं है, ले, लेकिन इतना जग जाहिर है कि माननीय मुख्यमंत्री nitish kumar जी के 19 वर्षों के शासनकाल में शिक्षा के क्षेत्र में जो कायाकल्प हुआ है वह अद्वितीय है। अद्वितीय इस मामले में है कि अभी कई राज्यों के प्रशासन bihar विद्यालय परीक्षा समिति के परीक्षा प्रणाली और परीक्षा संचालन की प्रक्रिया को समझने के लिए bihar विद्यालय परीक्षा समिति के पदाधिकारियों से संपर्क किया और उनसे बातचीत किया। परसों ही आंध्र प्रदेश लोक सेवा आयोग के पदाधिकारीगण bihar लोक सेवा आयोग के अधिकारियों से परीक्षा संचालन की प्रक्रिया, पारदर्शिता की प्रक्रिया, कैसे डिजिटलाइजेशन तरीके से काम करते हैं उसके संदर्भ में सारी बातों और तथ्यों की जानकारी ली। तो जिनको अब इस क्षेत्र में सिर्फ राजनीति करना है परीक्षा के मामले में, स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड जैसे बहुआयामी योजना राज्य सरकार ने चलाया, उसके कई लाभ विद्यार्थियों को मिला। प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करने वाले वैसे छात्र जिनको प्रारंभिक परीक्षा उत्तीर्ण करने पर बीपीएससी की ओर से जो उत्तीर्ण करते हैं, राज्य सरकार उनके लिए पचास हज़ार रुपया देती है। वैसे परीक्षार्थी जो यूपीएससी की प्रारंभिक परीक्षा उत्तीर्ण करते हैं उनके लिए एक लाख रुपये की सरकारी व्यवस्था की गई है। कौन ऐसा काम यहाँ नहीं किया गया है विद्यार्थियों के लिए जो कि लेकिन लेकिन चूंकि इन दलों के नेताओं को, चाहे वो कम्युनिस्ट हों कि कांग्रेस हो, इन लोगों को सिर्फ राजनीति करना है, चाहे उसके लिए राज्य की शिक्षा व्यवस्था में कितना भी गुणात्मक परिवर्तन किया गया हो, इससे कोई लेना देना नहीं है।
अच्छा, जो छुट्टी के मांग,
भावनाओं को भड़का करके वोट प्राप्त करना एकमात्र उद्देश्य रहा है कांग्रेस पार्टी और कम्युनिस्टों का। तो कम्युनिस्टों का देश में क्या हाल है यह छिपा हुआ नहीं है। और कांग्रेस रसातल में दिन पर दिन जा रही है। इस बार आम जनता ने उनको विपक्ष में रहने लायक मत दे दिया है, नहीं तो दो दो लोकसभा चुनाव में विपक्ष के लायक उनको जनता ने वोट भी नहीं दिया था। कांग्रेसी क्या प्रलाप करेंगे?
शिक्षकों की छुट्टी मिलनी चाहिए या नहीं, जेडीयू का स्टैंड क्या है?
मैंने आपको बताया कि शिक्षा विभाग की ओर से कैलेंडर जारी किया गया है, उसी कैलेंडर का पालन किया जाता है शिक्षा विभाग की ओर।
पालन मतलब सर, bihar सरकार का जो स्टैंड है वही जेडीयू का स्टैंड है।
मैंने आपको बताया कि शिक्षा विभाग की ओर से कैलेंडर जारी किया गया है, उसी कैलेंडर के मुताबिक स्कूलों का संचालन होता है।
तो चलिए, जेडीयू के प्रवक्ता Arvind Nishad हमारे साथ थे। इन्होंने फिर दो, उसी बात को दोहराई है कि गिरिराज सिंह को अपने निजी कोष से नवरात्र में फलहार का व्यवस्था करना चाहिए। बहरहाल इस में इतना ही। अपने।